Hello friends, love for planting में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज का टॉपिक है गेंदे का पौधा। अगर आप चाहते हैं कि आपके छोटे से पॉट में ज़्यादा से ज़्यादा गेंदे के पौधे में कलियाँ बने, फूल आए, जैसा कि आप देख पा रहे हैं मेरे छोटे से पौधे में काफ़ी ढेर सारी कलियाँ बनी हुई हैं और बहुत अच्छी तरह से इसमें फूल भी आ रहे हैं। तो अगर आप भी चाहते हैं कि छोटे से पॉट में ज़्यादा से ज़्यादा गेंदे के पौधे में फ्लावरिंग हो तो कुछ बातों का आपको ध्यान रखना होगा। सबसे पहली बात यह है कि जब भी आप गेंदे के पौधा लगाएँ तो छोटे पॉट में बिल्कुल ही ना लगाएँ। आप जब भी लगाएँ तो 10 इंच का पॉट में आप गेंदे के पौधे को लगाएँ और एक पॉट में आप चाहें तो दो से तीन पौधा लगा सकते हैं, जिससे कि आपका पौधा घना भी रहेगा और बहुत ज़्यादा फूल उसमें आएँगे। इसके अलावा आप गेंदे के पौधे को बीज से भी लगा सकते हैं और कटिंग से भी लगा सकते हैं। जब भी आप गेंदे के पौधे को लगाएँ तो इसकी मिट्टी हल्की और भुरभुरी आपको बनाना चाहिए। गेंदे के पौधे में आपको हमेशा पिंचिंग करते रहना है और जैसे ख़राब फूल है तो ख़राब फूल को भी आप तोड़ कर हटा दिया करें। और जो कुछ ऐसी कलियाँ रहती हैं, जो कलियाँ अंदर से ख़राब हो जाती हैं इस टाइप का, जैसा मैं दिखा रही हूँ, इस टाइप की अगर उसमें कली है तो आप तुरंत कली को तोड़ दिया करें और ख़राब फूल को भी हटा दिया करें। जब आप उसमें पिंचिंग करते रहेंगे तो पौधा और घना भी होता रहेगा और नई नई इसमें कलियाँ बनती रहेंगी और फूल भी आते रहेंगे। और इसमें दूसरी बात यह है कि आप इसको दिन भर की धूप में रखा करें। आप ऐसी जगह गेंदे के पौधे को रखिए जहाँ दिन भर की धूप इसको मिल सके। जब अच्छी धूप मिलेगी तभी अच्छी तरह से फ्लावरिंग करता है। उसके बाद बात आती है पानी की। आप गेंदे के पौधे में बहुत ज़्यादा पानी आपको नहीं देना है। पानी आपको दो से तीन दिन के बाद ही पानी देना है। जब मिट्टी ऊपरी लेयर सूख जाए तभी आप उसमें पानी दीजिए। और हमेशा चेक करते रहा करें, अगर पत्तियाँ ख़राब हो रही हैं तो पत्तियों को भी तोड़ दिया करें और जो कलियाँ ख़राब हुई हैं कलियों को भी हटा दिया करें। इसके अलावा फ्रेंड्स, आप गेंदे के पौधे की मिट्टी हल्का और भुरभुरी रखा करें। कभी भी गेंदे के पौधे में जो उसकी मिट्टी है, मिट्टी कभी भी सोगी नहीं होनी चाहिए और ना ही हर वक्त मिट्टी में पानी रहे या पानी उसमें अगर रुका रहेगा तो जड़ ख़राब हो जाती है। आप जब भी गेंदे के पौधा अगर आप लगा रहे हैं तो आप मिट्टी, एक हिस्सा आपको मिट्टी लेना है, एक हिस्सा खाद, एक हिस्सा सैंड, तीनों को अच्छी मात्रा में मिलाकर तब आप मिट्टी तैयार करिए। वैसे इस टाइम तो लगभग सभी के गेंदे के पौधा लग चुका होगा, फ्लावरिंग भी हो चुका होगा। दूसरी या तीसरी बार फ्लावरिंग लेने के लिए आप इसमें फर्टिलाइज़र भी दे सकते हैं। लेकिन अगर आप गेंदे के पौधा नहीं लगाए हैं तो इस टाइम अगर लगाना चाहते हैं तो आपको मिट्टी जैसा मैंने बताया वैसे ही बनाना है। तो आप देखेंगे कि बहुत ही अच्छी तरह से इसमें फूल भी आएँगे और कलियाँ भी बनेंगी, क्योंकि अभी बहुत ज़्यादा समय है। अभी दो से तीन महीने, चार महीने तक इसमें फ्लावरिंग होती रहेगी। अगर आप लेट हैं, नहीं लगा पाए हैं तो।
तो गेंदे के पौधा आप अपने गार्डन में ऐड कर लीजिए, बहुत ही अच्छी तरह से इसमें फ्लावरिंग होती है। इसको लगाने के बाद आपको दिन भर की धूप में रखना है। आपको ऐसी जगह रखना है जहाँ पूरे दिन भर की भरपूर धूप पौधे को मिल सके, तभी उसमें ढेर सारी कलियाँ बनेंगी और बहुत अच्छी तरह से उसमें फूल आते हैं। और पौधे जब भी आप लगा रहे हैं तो जो नई उसमें पत्तियाँ आती हैं, नई ब्रांच आती हैं तो स्टार्टिंग में आप उसको पिंचिंग कर दिया करें। पिंचिंग करते रहेंगे तो पौधा घना होता रहेगा और जितना पौधा घना रहेगा उतना ही उसमें फूल आएँगे। इसके अलावा चलिए बताती हूँ कि मैं कौन सा अपने पौधे में फर्टिलाइज़र देती हूँ। तो ये है फिटकरी और दूसरी चीज़ है ये है डीएपी। आप अपने पौधे में बहुत ही आसान तरीके से फर्टिलाइज़र दे सकते हैं। तो फिटकरी आप अपने पौधे में देंगे तो मिट्टी जो है एसिडिक हो जाएगी और फ्लावरिंग से भर जाएगा। और महीने में एक बार आप अपने पौधे को दो चार दाना डीएपी भी दे देंगे तो दोनों ही पौधे के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होगा। तो किस तरह से देना है तो यहाँ पर हमने एक लीटर पानी ले लिया है और इस पानी में आपको फिटकरी को डाल देना है कम से कम दस मिनट के लिए। अब इसको इस तरह से पानी में डालकर आपको दस मिनट के लिए रख देना है। अब इसके बाद डीएपी, आप अपने पौधे में डीएपी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। डीएपी में नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटेशियम की मात्रा रहती है, जिससे कि हमारे गेंदे के पौधे को बहुत ही अच्छी मात्रा में नाइट्रोजन और फास्फोरस और पोटेशियम मिल जाएगा और पौधे में ग्रोथ की मात्रा बढ़ जाएगी। तो अगर आपका पॉट बहुत छोटा है तो दो चार दाने दीजिए, अगर दस इंच का पॉट है तो दस से पंद्रह दाने आप अपने पौधे में इस तरह से दे सकते हैं, जैसा कि मैं दे रही हूँ। अगर आपने गुड़ाई नहीं किया है तो गुड़ाई करके तब आप पौधे में डीएपी दीजिए। अगर गुड़ाई किए हैं तो सिर्फ आप इस तरह से छिड़काव कर सकते हैं, डीएपी के दाने किनारे किनारे डाल सकते हैं। फिर उसके बाद आप उसमें वाटरिंग कर देंगे तो धीरे धीरे डीएपी गलता रहेगा और पौधे की जड़ तक पहुंचता रहेगा। अब देखिए ये दस मिनट हो गया है, पानी जो है कि पानी चेंज हो चुका है। पानी अच्छी तरह से इसमें जो फिटकरी है, फिटकरी अपना रंग छोड़ दिया है, पानी सफ़ेद हो चुकी है। तो ये पानी बहुत ही अच्छी तरह से फर्टिलाइज़र पौधे के लिए रेडी हो गया है। अब इस पानी को आप अपने पौधे में दे देंगे तो पौधा बहुत ही जल्दी ग्रोथ पर भी रहेगा और बहुत ही ज़्यादा की संख्या में इसमें फूल आएंगे। तो आप चाहें तो इतना आसान तरीके से मैंने जो फर्टिलाइज़र बताया है आप अपने पौधे में इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आपके पास वर्मी कंपोस्ट है या तो फिर गोबर की खाद है तो दोनों खाद में से एक खाद आप अपने पौधे को दे दिया करें। तो महीने में एक बार आप अपने पौधे को कोई सा भी खाद देंगे और टाइम टू टाइम आप इसमें पानी दे दिया करें। दिन भर की धूप में रखेंगे तो देखेंगे आपका गेंदे के पौधे जो है पूरे फूल से भरा रहेगा और फूलों का साइज़ भी बड़ा रहेगा, पूरा पौधा कलियों से भरा रहेगा।
तो इस तरह से जो मैंने केयर और फर्टिलाइज़र बताया है, आप भी यूज़ किया करें अपने पौधे में। अगर आपके पौधे में किसी भी तरह के कीड़े का अटैक हो गया है या पत्तियों का पीला हो रहा है, पत्तियाँ ख़राब हो रही हैं तो आप फंगिसाइड का पानी बनाकर स्प्रे कर दिया करें, ताकि आपका पौधा सूखे भी ना और ना ही ख़राब हो। तो बस दोस्तों, आज के लिए इतना ही। उम्मीद करती हूँ वीडियो अगर अच्छा लगा होगा तो लाइक, शेयर, कमेंट करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। मिलते हैं।